एक बात तो ये कि ये देश की जनसंखा के लिए अच्छा है मैं बस फाइदे गिनवा रहा हूँ ब्रह्मचर ये क्यों? पहले तो ब्रह्मचर है क्या? ब्रह्मचर मतलब जो परम है या ईश्वर चर्य मतलब मार्ग जो परम के मार्ग पर है या जो ईश्वर के रास्ते पर है एक ब्रह्मचरी है जो ईश्वर के रास्ते पर है का मतलब है देखिए आखिरकार हर कोई आनंद की खौज में है आ अजने या इनजाने में हाँ या न? क्यूंकि आपको आनंद नहीं मिला तो आपने सुख़ से काम चला लिया सुकھ आनद नहीं है सुकھ बस आनद की परचाईं भर है ये सुन्दर है लेकिन ये बहुत सीमित है जब भी आप खुद को सुख में लगाते हैं अगर आपको सुख लेना है तो सुख के लिए आपको किसी इनसान किया किसी चीज की जरूत पड़ती है है की नहीं? जितना आप सुक की गहराई में जाते हैं उतनी ही गहराई से आप उस इंसान या उस चीज से बंध जाते हैं हाँ? मान लिजी ये चीज ये व्यक्ति आप से ले लिया जाए तो आप तूट जाएंगे है की नहीं? अगर आपका सुक के साथ बड़ा गहरा जुडाव है तो वो चीज या वो इनसान जिससे आपको सुक मिलता है आप से ले ली जाए तो आप तूट नहीं जाते तो आपका अस्तित्व एक बड़ा बंधन बन जाता है बंधन कोई ऐसी चीज नहीं है जिसका कोई मजा लेता है आपके अंदर कुछ ऐसा है जो हमेशा हर एक बंधन से मुक्त हो जाना चाहता है लेकिन अगर आप सुक खोजने में लग गए तो आप खुशी-खुशी अपने आप ही ऐसी सीमाएं बना रहे हैं जिनने आप पार नहीं कर सकते बुरी लगने वाली सीमाओं को आप तोड़ सकते हैं है की नहीं अच्छी लगने वाली सीमाओं को आप नहीं तोड़ सकते हैं अपनी बहुत सारी जंजीरों पर आपने सोने का पानी चड़ा रखा है और आप उन्हें गैनों की तरह पैंते हैं पैंते हैं की नहीं अपनी सीमाओं का आप जश्न मनाते हैं एक बार आप अपनी सीमाओं का जश्न मनाने लग गए तो फिर उनसे मुक्त होने का कोई रास्ता नहीं है तो ब्रह्मचरे का मतलब है कि आप ईश्वर के रास्ते पर हैं इसका मतलब है कि इस तरफ पहला कदम ये है कि आप अपने सुभाव से ही प्रसंद है जब ही आप बहुत खुश या आनंदित होते हैं आपने देखा है ऐसा लगता है कि आपको किसी चीज़ की जरूत नहीं है किसी एक दिन जब आप बहुत खुश होते हैं अगर आप खाना ना खाएं सोएं ना कोई फरक नहीं पड़ता होता है न अगर आप ना खुश हैं तो हर चीज़ बढ़े हाँ होनी चाहिए आप दुनिया में हर चीज़ के बारे में शिकायत करते हैं है की नहीं जब आप सच में आनंदित होते हैं तो देखे यह आपको मुक्त कर देता है जब आप ना खुश होते हैं तो हर चीज महत पूर्ण होती है हर चीज़ एक विशिश तरीके से होनी चाहिए हर चीज़ के लिए आप शिकायत करते हैं ना खुश लोग हमेशा शिकायत करते हैं खुश लोगों के साथ काम करना उनके साथ होना हमेशा असान होता है क्योंकि जब आप खुश होते हैं तो कुछ और माइने नहीं रखता हर चीज लचीली होती है तो आजादी किसमें हैं? आनन्द अजादी है या सुख अजादी है? साफ है आनन्द अजादी है, है कि नहीं? तो आप देख रहे हैं कि प्रसन्न कैसे रहा जाए अगर आपने से बाहर ढूड़ा, तो आप अपने आप सुख खोजने वाले बन जाएंगे आनन्द का स्त्रोत तो वैसे भी आपके अंदर है जब भी आप खुश थे, तो खुशी आपके अंदर महसूस हुई थी या या बाहर से आप पर बरसी थी? यह हमेशा आपके अंदर होती है, है कि नहीं? तो अगर खुशी का स्थरोत आपके अंदर है तो इसे बाहर खुजना एक बेवकूफी भरा काम है होता ये है कि खुशी का स्थरोत आपके भीतर है बस आनंद पाने के लिए आप बाहरी चीजों का इस्तेमाल करते हैं या दूसरे शब्दों में आपका आनन धक्का मार कर स्टार्ट होता है क्या हम इसे सल्फ स्टार्ट बना लें? आपको नहीं चीए अगर आपने अपने आनन्द को सल्फ स्टार्ट बना लिया है तब आप एक ब्रह्मचारी है अब आप ईश्वर के रास्ते पर हैं आप अपने स्वभाव से ही आनंदित हैं क्या यहां के सारे ब्रह्मचारी ऐसे बन गए हैं हो सकता है नहीं लेकिन इरादा यही है वो इस तरफ काम कर रहे हैं इस तरफ काम करने के लिए आपको एक स्थान और समय चाहिए होता है आपका अपना जिसमें आपको अपने जीवन में दूसरी चीजें हैंडल ना करनी पड़ें इसलिए उन्होंने जीवन जीने का एक खास तरीका चुना है अभी कल हम लोग उपर पहाड पर गए थे अपने से कितने लोग उपर पहुँच पाएंगे? आप में से जादा तर नहीं पहुँच पाएंगे है कि नहीं? इसलिए ब्रह्मचर्य आप समझें? आप बहुत उची चोटी पर चड़ने के त्यारी कर रहे हैं अगर आपके पास दस लोगों को कंधे पर लेकर चड़ने की ताकत होती तो ये शांदार बात होती लेकिन ऐसे लोग हमें बहुत कम ही मिलते हैं अकेले चलना बहतर होता है इसलिए वो अकेले चलते हैं अभी आपकी समस्या ये है कि जब तक आप चौदा के हुए आपकी बुद्धी हॉर्मोन्स ने हर ली इतनी ज़ादा कि आप समझ ही नहीं पाते या ये मान ही नहीं पाते कि इनसे मुक्त कैसे होना है कोई यहां बस बैठे बैठे खुश रह सकता है उन्हें शादी करने की ज़रूत नहीं है उन्हें आदमी औरत के पीछे भागने की ज़रूत नहीं है उन्हें ऐसा यव ऐसा करने की ज़रूत नहीं है वो बस जीवन में साधरान चीज़ें करके खुश हैं आप से ज़ादा अनंदित हैं से ज़्यादा तीव रहें, तो कैस का मतलब है कि आप सब को ब्रहमचारी बन जाना चाहिए, नहीं, आप सभी को अंदर से ब्रहमचारी बनना चाहिए, जीवन शैली के मामले में वो जरूरी नहीं है, ब्रहमचारी का मतलब सिर्फ कुमारा रहना नहीं है, ठीक है, ब्रहमचा आप अपनी स्वभाव से ही परनी की कोशिश नहीं कर रहे हैं। ये ऐसे ही होना चाहिए। पूरे संसार को ब्रह्मचारी होना चाहिए। है की नहीं। तो जिन्होंने ये फैसला लिया है कि उन्हें किसी दूसरे से खुशी नहीं आठनी है बलकि उन्हें अपने ही भीतर की खुशी का स्थरोथ पाना है उन्होंने ब्रहमचरे ले लिया है और एक खास व्यवस्था क्यों बनाई गई है उन्हें सिर्फ उनके आत्म ज्यान के लिए नहीं अपनाय गया है अगर ये सिर्फ उनके आत्म ज्यान की बात होती तो हम कितने ही दूसरे तरीकों से ऐसा कर सकते थे आप में से कितनों ने आम खाया है आपने आम खाया है आपने आम खाया है ने में वो दस लोग आम के पेड़ लगा रहे हैं और सब लोग खा रहे हैं, है न? तो आध्यात्मिक मार्ग को पूरी इमानदारी के साथ जारी रखने के लिए ब्रमचारियों की जरूरत है ब्रमचारी का मतलब है कि हम उन्हें इस तरह से रख रहे हैं कि उनकी उर्जाएं धीली हैं, लचीली हैं हम उनसे कुछ भी बना सकते हैं मतलब कुछ भी बना सकते हैं मैं दस ब्रमचारियों को एक में मिला सकता हूं और दस ब्रह्मचारियों से एक बहुत बड़ा इंसान बना सकता हूँ एक बहुत बड़ी शक्ती हमने उनकी उर्जाएं धीली रखी है उनका कोई विक्तित तो नहीं है आप उन्हें जैसे भी मोणे वो वैसे ही बन जाएंगे देखे अगर हम एक उदाहरन लें अब आप एक विशेश प्रकार के इंसान बन गए हैं जब आप बच्चे थे तो ये काफी लचीला था जब आप युवा थे तब ये थोड़ा कड़ा हो गया जब तक आप वयस्क होते हैं ये बिल्कुल कड़ा हो जाता है ये ऐसा है जैसे हम देख सकते हैं बरतन धीरे धीरे जीवन की प्रक्रिया के साथ पक रहा है अब जब तक आप बुढ़े होंगे तब तक ये पूरी तरा से सकत रूप होगा अगर आपने इसके साथ कुछ भी किया तो ये टूट जाएगा देखिए अभी यहाँ एक पका हुआ बरतन है अगर आप इसका आकार बदलने की कोशिश करें तो ये केवल टुकडे टुकडे ही होगा है की नहीं लेकिन जब ये पका नहीं था तब आप आसानी से इसको मोड़कर कुछ भी बना सकते थे आपने दस कच्चे बरतन बनाए कल आप को ये अच्छे नहीं लगे तो आप इन सब को एक साथ जोड़कर एक बड़ा बरतन मना सकते हैं है की नहीं अब हम पके हुआं को कच्चा बना रहे हैं हम उन्हें उस अवस्था तक कच्चा बना रहे हैं जहां वो बहुत लचीले हो जाएं हम उने कोई भी आकार, कोई भी रूप दे सकते हैं तो ब्रह्मचारी उस तरफ काम कर रहे हैं ये एक बहुत बड़ी साधना है ये वैसा नहीं है जानते हैं जैसे दुनिया के दूसरे सिस्टम कर रहे हैं कि वो बस शादी न करने की कसम खा लेते हैं ये वैसा नहीं है वो अपनी उरजाओं के साथ क्या करते हैं उसका पूरा का पूरा एक सिस्टम है अंदरूनी तोर पर बहुत बड़ा काम किया जा रहा है ये इसका बहुत चोटा हिस्सा है जो आपको दिख रहा है कि उन्होंने शादी नहीं की ये इसका बहुत छोटा हिस्सा है, बाकी का बहुत अंदरूनी है, और ऐसे लोग जो दूसरों की भलाई के लिए खुद को समर्पित करना चाहते हैं, उनकी समाज में जरूरत है, किसी भी समय, किसी भी समाज में दूसरों की भलाई सोचने वाला अगर कोई भी नहीं है, तो समाज निश्चिती बरबादी की तरफ बढ़ रहा है, पक्का अभी इस समाज के साथ यही चीज़ हुई है, बहुत कम लोग हैं जो दूसरों की भलाई के बारे में सोच रहे हैं, बाकी सब मेरा क्या, मेरा क्या, मेरा क्या, अगर कुछ प्रतिशत लोग अपनी भलाई से प बारे में नहीं सोचते हैं, वो देखते हैं कि यह सब दूसरों के लिए कैसे संभव हो, तो आध्यात्मिक्ता की प्राचीन शुद्धा बनाए रखने के लिए, और इसे पीढ़ी दर पीढ़ी प्रसारित करने के लिए, ब्रह्मचारी भविश्य के लिए एक निवेश है, बहुत सारे गुणों को देखते हुए और तमाम संभावनाओं को देखकर हम हर किसी को नहीं लेते, क्योंकि यह जरूरी नहीं है, और नहीं वो ऐसे बन पाएंगे, और नहीं वो उतनी साधना कर पाएंगे जिसकी जरुरत है या जो उनसे आपक्षित है, आपका अस्तित् आगरूग बनना चाहिए, जिससे आप खुद को किसी भी तरह का बरतन बना सकें, क्या ऐसी आजादे अच्छी चीज़ नहीं है, यही ब्रह्मचर्य है